हत्ती आणि लांडगा, हाथी और भेड़िया। ऐका म्हणा, सुनो और पढ़ो। एके दिवशी एक लांडग्याने एक ससा पकडला। यानी एक दिन एक भेड़िए ने एक खरगोश को पकड़ा। त्याने त्याचे पाय वेलीने बांधून सशाला टोपलीत ठेवले। यानी उसने उसके पैर रस्सी से बांधे और खरगोश को टोकरी में डाल दिया। ससा खूप घाबरला, यानी खरगोश बहुत डर गया। ससा निश्चित पडून राहिला, यानी खरगोश चुपचाप लेटा रहा। लांडग्याने टोपली डोक्यावर घेतली आणि तो जंगलात निघाला। भेड़िए ने टोकरी सर पर लेकर जंगल की तरफ चला गया। वाचवा वाचवा असे ससा ओरडू लागला, यानी बचाओ बचाओ ऐसे खरगोश चिल्लाने लगा। एक हत्ती फणसाच्या झाडाचा पाला खात होता, यानी एक हत्ती फणस के झाड़ का के पत्ते खा रहा था। त्याने सशाचा आवाज ऐकला, यानी उसने खरगोश की आवाज सुनी। हत्तीने टोपलीतील सशाला पाहिले, यानी हाथी ने खरगोश को टोकरी में देखा। हत्तीला त्याची दया आली, यानी हाथी को उस पर तरस आया। त्याने सशाला मदत करायचे ठरवले, यानी उसने खरगोश की मदद करने का फैसला किया। हत्तीला एक युक्ती सुचली, यानी हत्ती को एक तरकीब सूझी। त्याने पटकन एक फणस तोडला, यानी उसने जल्दी से एक फणस तोड़ा। लांडगा झाडाजवळून जात असताना त्या जागी हत्तीने फणस ठेवला। जैसे ही भेड़िया दरख्त के करीब पहुंचा तो हत्ती ने उसकी जगह फणस रख दिया। हत्तीने टोपलीतील सशाला हळूच उचलले, यानी हाथी ने टोकरी में से खरगोश को आहिस्ता से उठा लिया। लांडग्याला काहीही कळले नाही, यानी भेड़िए को कुछ भी पता नहीं चला। तो पुढे निघून गेला, वो आगे बढ़ गया। हत्तीने सशाचा जीव वाचवला, यानी हाथी ने खरगोश की जान बचाई। दोघांची छान मैत्री झाली, यानी दोनों अच्छे दोस्त बन गए।